बॉलीवुड में कई खूबसूरत अभिनेत्रियों ने धमाल मचाया है। कुछ अपनी एक्टिंग तो कुछ अपनी अदाओं के दम पर लंबे समय तक दर्शकों के सामने बनी रही और कुछ वन फिल्म वंडर बनकर एक समय के बाद बड़े पर्दे से गायब हो गई। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम एक ऐसी ही खूबसूरत अदाकारा की बात करने वाले हैं, जिन्होंने अपनी एक्टिंग और खूबसूरती के दम पर लाखों दर्शकों का दिल जीता था। उनकी मासूमियत और होठों के नीचे काले तिल के लिए युवा दर्शकों का वर्ग उन्हें जाना करता था। उन्होंने जिस फिल्म से बतौर मुख्य अभिनेत्री बॉलीवुड में शिरकत की थी, वो अपने समय की एक बेहद सफल और दर्शकों की अजीज फिल्म रही। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अभिनेत्री जीविधा शर्मा के बारे में, जिन्होंने ये दिल आशिकाना में पूजा का किरदार निभाकर धमाल मचा दिया था। इस फिल्म का म्यूजिक, इस फिल्म की स्टोरी लाइन और इसके कलाकार सभी को दर्शकों का भरपूर प्यार मिला। पर जिस तरह की कामयाबी उनकी इस फिल्म को मिली, उस तरह की सफलता जीविधा के करियर को नहीं मिल पाई और एक समय के बाद वो बड़े पर्दे से गायब हो गई। तो चलिए आपको बताते हैं कि ये दिल आशिकाना की अभिनेत्री जीविधा शर्मा आजकल कहाँ हैं और वो अचानक ही बड़े पर्दे से गायब कैसे हो गई। तो वीडियो को अंत तक देखें और बने रहें हमारे साथ। दोस्तों, बात करें जीविधा की शुरुआती जीवन की तो इनका जन्म 10 दिसंबर 1980 को भारत की राजधानी दिल्ली में हुआ था। जीविधा एक पंजाबी परिवार से ताल्लुक रखती हैं। जीविधा शर्मा को जीविधा आस्था के नाम से भी इंडस्ट्री में जाना जाता है। इनके परिवार के अन्य सदस्यों से जुड़ी जानकारियां उपलब्ध नहीं है, इसलिए दर्शकों से माफी चाहते हैं। दोस्तों, जीविधा बचपन से ही फिल्मों की दमकती दुनिया में किस्मत आजमाना चाहती थी, शायद इसलिए उन्होंने बेहद कम उम्र में ही ऑडिशन देने शुरू किए। जीविधा की फिल्मी करियर की बात करें तो पहली फिल्म ताल में एक छोटा सा किरदार जिसमें उन्होंने ऐश्वर्या राय की छोटी बहन की भूमिका निभाई थी। जी हाँ, आपको जानकर आश्चर्य होगा, पर उन्होंने अपने करियर की शुरुआत ताल फिल्म से की थी। सुभाष घई और ऐश्वर्या के साथ पहली फिल्म करने वाली जीविधा को आपने ताल के फेमस सॉन्ग में ऐश्वर्या के साथ बारिश में डांस करते देखा होगा। इस फिल्म में जीविधा मुख्य अभिनेत्री नहीं थी, इसलिए उन्हें नोटिस नहीं किया गया। इसके अलावा अभिनय के साथ साथ उन्होंने मॉडलिंग में भी अपनी किस्मत आजमाई। उनकी पर्सनालिटी बेहद आकर्षक थी, इसलिए मॉडलिंग में उन्होंने सफलता पाई और एक जाना माना चेहरा बन गई। 1999 में आई फिल्म ताल में भले ही उन्हें सुर्खियां न मिली हों, पर 2002 में आई फिल्म ये दिल आशिकाना ने जीविधा को सफलता की ऊंचाइयों पर पहुंचा दिया और वो रातों रात स्टार बन गई।
उठा ले जाऊं।
फिल्म में ये गाना जो जीविधा पर फिल्माया गया था वो काफी चर्चित हुआ था, पर अफसोस की बात यह है कि उन्हें बॉलीवुड में आगे कोई बहुत अच्छा ऑफर नहीं मिला। उनके बाकी करियर के बारे में बात करें तो उन्होंने पंजाबी फिल्म और सीरियल में काफी काम किया है। सन 2009 में उन्होंने पंजाबी फिल्मों में शिरकत की और उनकी पहली फिल्म थी मिनी पंजाब, जिसमें उन्हें गुरुदास मान के अपोजिट कास्ट किया गया था। उन्होंने यार अनमुल्ले, दिल ले गई कुड़ी पंजाब दी, लायन ऑफ पंजाब, दिल साडा लुटिया गया जैसे फिल्मों में काम किया। दोस्तों, अब हम आपको बताते हैं कि जीविधा का हिंदी टेलीविजन की ओर रुख कैसे हुआ। हुआ यूं कि जीविधा की पहली हिट फिल्म ये दिल आशिकाना में उनके साथ अरुणा ईरानी ने भी काम किया था। अरुणा इस फिल्म की प्रोड्यूसर भी थी और फिल्म में हीरो की मां के रोल में भी थी। अरुणा जीविधा की पर्सनालिटी से इम्प्रेस थे। अरुणा ने ही जीविधा को तुम बिन जाऊं कहां और जमीन से आसमान तक इन दो टीवी सीरियल्स में कास्ट किया। अपने समय में ये दोनों टीवी सीरियल्स काफी पॉपुलर रहे। आज अगर हम जीविधा के काम की बात करें तो वह कुछ पंजाबी फिल्मों में या फिर बॉलीवुड की फिल्मों में छोटे बड़े किरदार निभाते दिख जाती हैं। उन्हें 2016 में ऋतिक रोशन की फिल्म मोहनजोदारो में रीना की भूमिका में देखा गया था। आजकल जीविधा ने बॉलीवुड से थोड़ा किनारा कर लिया है और इसकी वजह साफ है मनचाही किरदारों का ना मिल पाना। उनका करियर ग्राफ बुलंदियों को छूने में असफल रहा। फिलहाल जीविधा ने पंजाबी फिल्मों की ओर रुख कर लिया है। चूंकि वो खुद भी एक पंजाबी हैं तो पंजाबी फिल्मों में घुलने में उनको कोई परेशानी नहीं होती है। इसके अलावा बात करें जीविधा की पर्सनल लाइफ की तो उन्होंने 2000 की स्टार्ट में ही शादी कर ली थी। जीविधा अपनी पर्सनल लाइफ को डिस्कस करना पसंद नहीं करते, इसलिए उनके पति या ससुराल से जुड़ी कोई खबर पब्लिक डोमेन में मौजूद नहीं है। इनके दो बच्चे हैं, एक बेटा और एक बेटी, जिन्हें मोहनजोदारो के सेट पर भी देखा गया था। जीविधा के बेटे का नाम विधान है और बेटी का नाम अष्टमी है। दोस्तों, आजकल जीविधा पंजाबी फिल्में और अपनी गृहस्थी में काफी मशरूफ हैं। आजकल वो अपने परिवार के साथ मुंबई में रहती हैं। हिंदी फिल्मों में मनचाहा काम न मिल पाने से वो बॉलीवुड से अब दूर हैं। दोस्तों, ये थी फिल्म अभिनेत्री जीविधा शर्मा से जुड़ी खबर, जिन्होंने कभी ये दिल आशिकाना से बॉलीवुड में काफी धूम मचाई थी। हमें उम्मीद है उनकी जिंदगी से जुड़ी जानकारियां जानकर आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक शेयर करना ना भूलें। चैनल पर अगर आप नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। इस वीडियो में बस इतना ही। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद।